दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ़ोन में ऑटो स्टार्ट क्या होता है। आप जब सेटिंग्स में जाते होंगे, यहाँ पे नीचे की ओर स्क्रॉल करते होंगे, ऐप्स पे क्लिक करते होंगे, मैनेज ऐप्स पे क्लिक करते होंगे, यहाँ पे परमिशंस पे क्लिक करते होंगे, तो ऑटो स्टार्ट का आपको एक ऑप्शन दिखता है। तो ये क्या होता है, ऐप ऑटो स्टार्ट जो है फोन्स में क्या होता है? सिंपली ऑटो स्टार्ट का मतलब है कि आप कोई ऐप चला रहे हैं, जैसे आप व्हाट्सएप चला रहे हैं, ठीक है, आपने इसको बंद कर दिया व्हाट्सएप को, बट आपने यहां से बंद जरूर कर दिया, वो ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में स्टार्ट हो जाएगा चलना, ठीक है, बैकग्राउंड में वो रन करता रहेगा। तभी जब आपको कोई भी मैसेज आता है उसका नोटिफिकेशन तुरंत व्हाट्सएप दिखा पाता है। अगर यहां पे आप इसको ऑटो स्टार्ट जो है व्हाट्सएप का, जैसे यहाँ पे ये ऑन हम कर देते हैं, ठीक है, ऑटो स्टार्ट इसका बंद कर देंगे आप, तो होगा क्या, आप व्हाट्सएप चला रहे हैं तब तक तो आपको नोटिफिकेशंस वगैरह सब यहाँ पे मिलेंगे, दिखेंगे, बट आपने व्हाट्सएप एक बार बंद कर दिया या फिर उसको फोर्स स्टॉप कर दिया तो वो ऑटोमेटिक बैकग्राउंड में ऑन नहीं होगा, ठीक है, जब तक आप उसको क्लिक करके नहीं ऑन करेंगे वो नहीं ऑन होगा। और इसीलिए आपको अगर कोई भी आपने बंद कर दिया व्हाट्सएप पूरी तरह से या फोर्स स्टॉप कर दिया और आपको कोई मैसेज आया तो वो आपको व्हाट्सएप नोटिफिकेशन नहीं दिखाएगा, क्योंकि बैकग्राउंड में चलने के लिए ये अलाउड ही नहीं है। ऑटो स्टार्ट जो है आपने इसका डिसेबल कर दिया, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि ये क्या होता है ऑटो स्टार्ट। इसका मतलब सिंपली ब्रीफ में अगर हम कहें तो ऑटोमेटिकली जो बैकग्राउंड में ऐप्स रन करते रहते हैं, जब आप क्लोज कर देते हैं उसके बाद भी, तो वही ऑटो स्टार्ट सेटिंग है जिसको आप डिसेबल या फिर इनेबल कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।